अस्सलाम वालेकुम, आज मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ हैदराबादी शादियों में बनने वाली रेड चिकन की रेसिपी। इसे बनाना बेहद आसान है और बहुत ही टेस्टी बनकर तैयार होता है। बिल्कुल आसान तरीके से इसे बनाना बताऊंगी, तो वीडियो को एंड तक देखिएगा। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और अपने फ्रेंड्स में शेयर कीजिएगा। तो इसे बनाने के लिए मैं एक किलो दो सौ पचास ग्राम चिकन ली हूँ। इसे धोकर साफ़ कर ली हूँ अच्छे से और अब मैं इसे मैरिनेट करूँगी। तो सबसे पहले मैं डाल रही हूँ इसमें दो बड़े चम्मच धनिया पाउडर, दो बड़े चम्मच डालूंगी कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर, ये सिर्फ कलर के लिए है। एक बड़ा चम्मच डाल रही हूँ लाल मिर्च पाउडर, ये तीखा वाला है तो आप अपने टेस्ट के हिसाब से डालिएगा। एक छोटा चम्मच जीरा पाउडर डाल दूँगी। एक छोटा चम्मच डालूंगी काली मिर्च का पाउडर, आधा छोटा चम्मच हल्दी पाउडर डाल देना है। तीन बड़े चम्मच डाल रही हूँ अदरक और लहसुन का पेस्ट। नमक डाल दूँगी डेढ़ बड़े चम्मच के करीब में, आप अपने टेस्ट के हिसाब से डाल लीजिएगा। दस काजू, दस बादाम और चार हरी इलायची ले ली हूँ, इसका पाउडर बना लूँगी। तो यहाँ पाउडर बना ली हूँ, इसे डाल दूँगी। रेड चिकन बना रहे हैं तो इसे अच्छा सा रेड कलर देने के लिए इसमें रेड फूड कलर डाल ली हूँ, दो पिंच पानी में घोल ली हूँ, इसे इसे डाल दूँगी। बिल्कुल ऑप्शनल है इसे डालना, अगर आप चाहें तो डालें। एक कप डालूँगी फेंटा हुआ दही। तीन टमाटर लेकर उसका पेस्ट बना ली हूँ, इसे डाल दूँगी। और अब मैं डाल रही हूँ यहाँ प्याज। तो एक कप के करीब में फ्राई किया हुआ प्याज है, इसे हाथों से इस तरह मसल लूँगी और इसे डाल दूँगी। चार बड़े साइज़ के प्याज को काट कर उसे फ्राई कर ली थी, तो सारा प्याज डाल दी हूँ मैं। सारी चीज़ें हम एक साथ ही डाल देंगे इसमें। अब मैं डाल दूँगी इसमें एक बड़ा चम्मच डार्क सोया सॉस। अगर आपका लाइट सोया सॉस है तो आप दो चम्मच डाल सकते हैं। दो बड़े चम्मच डाल दूँगी टोमेटो केचप, दो बड़े चम्मच रेड चिली सॉस डाल रही हूँ। अब हम हाथों से इन सभी चीज़ों को अच्छे से मिला लेंगे, इस तरह से मिला लेना है। तो यहाँ मिला ली हूँ मैं। अब मैं इसमें डाल दूँगी एक बड़ा चम्मच कसूरी मेथी, एक छोटा चम्मच गरम मसाला पाउडर डाल ली हूँ और एक छोटा चम्मच नींबू का रस डाल दूँगी। इन सभी चीज़ों को आप चाहें तो सभी मसालों के साथ में भी डाल सकते हैं, मैं भूल गई थी इसलिए मैं बाद में डाल रही हूँ। अब मैं इसे ढककर कम से कम एक घंटे के लिए रखूँगी। अगर आपके पास ज़्यादा टाइम है तो आप दो से तीन घंटे के लिए फ्रिज में रख सकते हैं। तो एक घंटा हो चुका है इसे। अब मैं कढ़ाई गरम कर ली हूँ, उसमें तेल डाल दी हूँ एक कप। ये वही तेल है जिसमें मैंने प्याज को फ्राई की थी। तो इसमें सारा चिकन डाल दूँगी मैं।
यहाँ सारा चिकन डाल दी हूँ और अब मैं इसे हाई फ्लेम पर पकाऊंगी लगभग चार से पाँच मिनट तक। पहले अच्छे से मिक्स कर लूँगी। बीच बीच में चलाते हुए इसे हाई फ्लेम पर पका लेंगे। तो इसे ढक दूँगी मैं और बीच में एक दो बार चला लेंगे, नहीं तो तले में लग सकते हैं। तो पाँच मिनट हो चुका है इसे पकते हुए। अच्छे से मसाला तेल छोड़ दिया है। एक बार तले से अच्छे से चलाने के बाद फ्लेम को लो टू मीडियम कर दूंगी और लो टू मीडियम फ्लेम पर इसे चिकन के गलने तक पकाऊंगी। तो इसमें हम पहले ज़्यादा पानी नहीं डालेंगे। तो मैं ढक दी हूँ और लो टू मीडियम फ्लेम पर इसे पकने दूंगी। यहाँ दस मिनट हो चुका है इसे पकते हुए। आप देख सकते हैं ग्रेवी एकदम गाढ़ा हो चुका है। तो मैं क्या करूँगी, थोड़ा सा और इसमें पानी डालूंगी ताकि हमारा चिकन अच्छे से गल जाए। तो चिकन अभी पूरी तरह से गला नहीं है। अब मैं इसे ढक दूंगी और ढककर पाँच मिनट तक और पका लूँगी। और यहाँ पाँच मिनट हो चुका है और चिकन हमारा गल गया है अच्छे से। ग्रेवी भी आप देख सकते हैं कितना बढ़िया तैयार हो चुका है। तीन से चार हरा मिर्च लेकर उसे बीच से काट ली थी, उसे डाल दूँगी। आधा कप ले ली हूँ घर की दूध की निकाली हुई मलाई। आप चाहें तो फ्रेश क्रीम भी ले सकते हैं। इसे डालने से हमारे ग्रेवी का टेस्ट बहुत ही अच्छा हो जाता है। तो इसे डाल दूँगी मैं। इसे चला लेंगे एक बार और मीडियम फ्लेम पर ही इसे एक मिनट तक और पका लेंगे। ज़्यादा देर अब हमें इसे नहीं पकाना है। तो अच्छे से मिक्स कर लूँगी। ढककर एक मिनट तक और पकाऊंगी बस। और यहाँ हमारा ग्रेवी बनकर तैयार हो चुका है। देख सकते हैं कितना बढ़िया बना है। इसकी ग्रेवी देख सकते हैं। अब मैं इसमें डाल दूँगी थोड़ा सा बारीक कटा हुआ हरा धनिया और गैस के फ्लेम को ऑफ कर दूँगी। और हमारा मज़ेदार सा रेड चिकन बनकर तैयार है। तो मैं इसे सर्व कर लूँगी और अब मैं इसे सर्विंग प्लेट में निकाल लूँगी। और गर्मा गर्म हैदराबादी रेड चिकन बनकर तैयार है। आप इसे रोटी के साथ खाएं, नान के साथ खाएं, बहुत ही टेस्टी लगता है ये। एक बार इसे ज़रूर ट्राई कीजिएगा, सबको बहुत पसंद आएगा। मेरी वीडियो आपको कैसी लगी कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और अपने फ्रेंड्स में शेयर कीजिएगा। वीडियो पूरा देखने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया। मिलते हैं एक और नई रेसिपी के साथ, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।